उत्तर प्रदेश 2022 विधानसभा चुनाव से पहले जहां सभी राजनीतिक पार्टियां कानून व्यवस्था को मुद्दा बना रही हैं, जिसको लेकर रोजाना प्रदेश सरकार को कटघरे में खड़ा करने की हर एक संभव कोशिश कर रही है। वहीं ये सभी सियासी पार्टियां सत्ता पर काबिज होने के लिए दागी नेताओं को टिकट देने में परहेज नहीं करती। इसी को लेकर एडीआर की एक रिपोर्ट ने विधानसभा चुनाव से पहले इन सभी पार्टियों के चेहरे को बेनकाब कर दिया है। रिपोर्ट के अनुसार यूपी विधानसभा में मौजूदा समय के 35 फीसदी विधायकों पर आपराधिक मामले दर्ज हैं। दरअसल उत्तर प्रदेश इलेक्शन वॉच और association for democratic reforms ADR ने 403 विधायकों वाली देश की सबसे बड़ी उत्तर प्रदेश विधानसभा के मौजूदा तीन सौ छियानवे विधायकों की एक विस्तृत रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट के मुताबिक तीन सौ छियानवे विधायकों में से 140 यानी 35 प्रतिशत विधायकों के खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज हैं, जिसमें से 27 फीसदी यानी 106 विधायकों पर गंभीर धाराओं में केस दर्ज हैं। रिपोर्ट के अनुसार सात ऐसे विधायक हैं जिनके खिलाफ हत्या यानी आईपीसी की धारा 302 में मुकदमा दर्ज है। वहीं दो विधायक पर महिला अपराध और 36 विधायक पर हत्या के प्रयास में केस दर्ज है। एडीआर की रिपोर्ट के अनुसार 304 विधायकों वाली भारतीय जनता पार्टी के सबसे ज़्यादा 106 विधायकों पर आपराधिक मामले दर्ज हैं। उसमें से 77 विधायकों पर गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज है। वहीं उनचास विधायकों वाली समाजवादी पार्टी के 18 पर आपराधिक मामले हैं, जिसमें से 15 विधायकों पर आईपीसी की गंभीर धाराओं में केस दर्ज हैं। इसी तरह बीएसपी के कुल 16 विधायकों में 5 विधायक पर आपराधिक, जिनमें चार पर गंभीर धाराओं में केस दर्ज हैं। सात विधायकों वाली कांग्रेस की एक विधायक पर गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज है। वहीं अपना दल एस के टोटल में कुल नौ विधायक हैं, इसमें से चार के खिलाफ आपराधिक, उसमें से तीन विधायकों पर गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज है। चार विधायकों वाली सुभाषपा के दो विधायकों पर आईपीसी की गंभीर धाराओं में केस दर्ज है। आईएनडी पार्टी के तीन विधायक और निर्बल इंडियन शोषित हमारा आम दल के एक विधायक पर गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज है। बता दें, देश का सबसे बड़ा सूबा होने के नाते उत्तर प्रदेश में 403 विधायक हैं, जिसमें सात सीटें रिक्त हैं। इस वजह से एडीआर ने प्रदेश के तीन सौ छियानवे मौजूदा विधायकों के आपराधिक, वित्तीय, शैक्षणिक और अन्य विवरण के विश्लेषण के आधार पर अपनी रिपोर्ट तैयार की है। यह विश्लेषण 2017 के विधानसभा चुनावों और उसके बाद हुए उपचुनावों में उम्मीदवार द्वारा किए गए शपथ पत्रों पर आधारित है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।